ता हेलो स्टूडेंट्स आज हम इस लेक्चर में लेक्चर 25 में डिस्कस करेंगे इन्वा जनेगे। जो हमारे पास terms है environment इसका मतलब होता है immediate surrounding मतलब हमारे पास जहां पे हम रहे रहे हैं उसके immediate surrounding कहा है जहां पे man sleeps रहते हैं जहां पे human sleeps करते हैं इंसान रहते हैं उसके immediate surrounding को ही क्या बोला गया है environment बोला गया है इसमें हमारे पास living component और non living component भी मिलते हैं there is a balance between living and environment हमेशा living में और environment के बीच में क्या है balance बना रहना चाहिए अगर यह balance disturb हो रहा है यह balance विगड़ रहा है तो उस disturbance को उसी विगड़ते हुए balance को ही क्या बूला जाता है pollution कहा जाता है और वो pollution को बिगाड़ने के लिए कोई ने कोई कारक होगा कोई ने कोई factor जरूर important होता है तो वो factor हमारे पास pollutant कहलाता है अब अलग-अलग factor अलग-अलग type के pollution create करते हैं तो हम आगे आने वाली classes में अलग-अलग type के pollution के बारे में जानेंगे और अलग-अलग type के pollutant के बारे में जानेंगे तो pollution क्या हुआ? pollution may be undesirable change हमारे लिए desirable नहीं है, undesirable change है चाहे वो physical parameter में undesirable change हो रहा है या chemical parameter में change हो रहा है या इसके biological parameter में change हो रहा है अगर कोई undesirable change हो रहा है तो वो undesirable जो change होता है वो undesirable change ही क्या कहलाता है वो pollution कहलाता है दा factor responsible for दा factor responsible for the environment pollution तो बहुँ सारे ऐसे key factors होते हैं जिसकी वज़त से हमारे पास क्या होता है? environmental pollution होता है अब उन सारे factors को एक एक करके हम समझेंगे जैसे अगर हम बात करें कौन कौन से type पे pollution होते है तो air pollution हमें देखने को मिलता है majorly pollution की मैं बात कर रहा हूँ होने को तो इनके अलावे बहुत सारे pollution होते हैं लेकिन हम major major pollution के बारे में discussion करेंगे air pollution, water pollution, land pollution, noise pollution, radioactive pollution और thermal pollution तो यह हमारे पास major major pollution थे कौन pollution के बारे में यहां पे मैंने उनका नाम जिक्र किया अब एक एक करके समझते हैं कि यह pollution क्या है बस छोटा सा इंटोर समझेंगे हर एक type का pollution के बारे में such concentration कुछ ऐसे concentration में that they can produce the undesirable effect जिसकी वैसे क्या होता है undesirable effect देखने को मिलता है तो उसको बोलते हैं air pollution अब sources क्या होते हैं air pollution के तो air pollution को pollute होने के लिए different sources हो सकते हैं कौन कौन से sources हैं उनको basically दो पार्ट में divide किया गया है पहला जो source है उसको बोलते है natural source और दूसरा जो source है उसको बोलते है man-made source man-made तो याद रहता है लेकिन जो इसका दूसरा नाम है anthropogenic sources तो बहुत सारे बच्चों को anthropogenic word याद नहीं रहता तो anthropogenic जो है वो man-made का ही एक synonyms है तो anthropogenic causes भी हो सकते है natural causes कैसे हो सकते हैं like large scale पे air pollution जो हो रहा है वो किसके वैसे हो रहा है natural की basis पे और natural basis पे कैसे होगा जैसे कहीं पे volcanic eruption होगा जो आलमोखी फट गया तो वहां से बहुत सारी बिसैली gases generate होती है कहीं सी जंगल में आग लग गई तो जो forest fire है natural cause है यह इंसान नहीं जाके आग लगाएगा कभी-कभी जंगल में प्रकृतिक करणों से आग लगती है तो उस आग के चलते भी बहुत सारे area में क्या होगा उस gases generate होगी उसकी वैसे man-made causes तो आपको पता ही है जिसी वैसी यह देखने को मिलता है अबТो आख कारक्त किस-किस phase में हमें देखने को मिल सकते हैं तो बहुत ही शॉलिड के पार्टिकल से लेकिन का साइज बहुत ही स्माल होता है जो आखों से दिखाई नहीं देता और हवा में उड़ते रहते हैं इसलिए इनको बोलते हैं पर्टिकुलेट पॉलुटेंट इसके बाद क्या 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 रीजन हो सकते हैं उस एयर पॉलुशन का श्त्र मुंता है JE comment एक पर मंने पर हम hear भी देखने को मिलता है और यूभाट पर भी देखने को मिलता है यूपन पर जैसे बात करें कि इतने भी रेस्पेरेटี่सिस्टम होते हैं वह बेरेश्पेरेट्व यह बर्यवग्त हने लगते हैं कैसे कंट्रोल किया सकता है तो हम ए ज्यादा carbon dioxide generate होती है इसके अलावा जो less pollution फैलाने वाले fuels हैं उनका यूज किया जाए ज्यादा से ज्यादा paint पोधी लगाए जाए फिर इसके बाद जो second type का pollution है second type का pollution है उस pollution को बोलते है water pollution अब जो water pollution है हमें एक चीजे पता है कि water भी हमारे है body के लिए इतना ही essence है जितना है air है तो हमारे पास water requirement है और water requirement बोर्ट के सब्सक्राइब के साथ साथ quality भी चाहिए quantity मात्रा भी प्रयाप्ट होने चाहिए और वह जो पानी की मात्रा अच्छी होने चाहिए बहुत प्रयाप्ट पानी होने चाहिए इसा नहीं है कि पानी साफ है लेकिन 100 ग्राम ही है और हम चार दिन से प्यासे हैं चार दिन यूज करना उसको तो नहीं survive कर सकते तो इसलिए हमारे पास क्या होने चाहिए quality के साथ साथ quantity को भी ज्यान सबस्तर पाना राका जाता है अगर चाजर हमें बात करें तो इसके बहुत इसके बहुत तो इसका चाह coolest होता है तो सबसे पहला सोर्स होता है domestic sewage हमारे घरों से जो जाने वाला untreated sewer होता है जिसमें हमारे पास human accelerator के ऐसाथ साथ ही बहुत सारे activities हमारे घरों से washroom से kitchen से बहुत सारी जगों से पानी waste होके जाता है वो क्या करता है दूसरा इंडस्ट्रियल वेस्ट भी होता है इंडस्ट्री से निकलने वाले वेस्ट इंडस्ट्रियल वेस्ट कराते हैं तो इंडस्ट्रियल वेस्ट भी एक मुख्यकारण हो सकते हैं water pollution से जिसमें क्या होता है इंडस्ट्री से निकलने वाले जो वेस्टेज हैं वो वाटर को पॉल्यूट करते हैं तो उन सारे वेस्टेज को बोलते हैं हम वाटर पॉल्यूशन जिसकी वैसे इंडिस्टियल वैस्ट की वैसे वाटर पॉल्यूशन हो रहा है अब जो वाटर पॉल्यूशन में होने वाले पॉल्यूटेंट हैं वो कौन-कौ इफेक्ट क्या क्या देखने को मिलेगा हमारे पास water pollution का तो पहला इफेक्ट यह देखता है कि यह जो water है यह toxic compound के रूप में आ जाएगा और हमारे लिए health problem create कर देगा इसके अलावा इसकी वज़से thermal pollution create हो जाता है इसकी वज़से इन और गेनिक जो chemicals होते हैं like oxide और salt क्या हो ज चुका है अब इसको कैसे control करेंगे water pollution को तो से पहले जब हम waste water में discharge waste water को discharge करें गंदा पानी को किसी साब पानी में मिलाए तो हम उसको क्या करें treat करके मिलाए क्या करने सबसे पहले treatment करें इसके अलावा कोई ऐसे technology बनानी चाहिए जिसकी वज़से water का जो demand है वो कम हो सके इस पानी मिलेगा इससे ज़्यादा पानी नहीं मिलेगा इन सबके अलामा हर के लिए हर किसी के लिए क्या कियादा है rain water harvesting compulsory कर दिया जाए अगर कोई rule and regulation को break कर रहा है तो उसके लिए क्या की जाए सजा का प्रावधान बनाए जाए उसके लिए उसके उपर कुछ regulation लगाए गय जाए ताकि वो pesticide और fertilizer का use कम करें ज्यादा से ज्यादा लोगों को जागरूप बनाए जाए ताकि क्या करें प्लांटेशन करें प्लांटेशन के वज़र से क्या हो जाएगा water pollution भी control होगा the treated water should be reduced जो हमारे पास treated है treated water है treatment water कर रहे हैं कि हम उसको properly use करें ताकि हमारे जो बाक chemicals या fertilizer use कर रहे हैं जिसकी वज़से जो धरती है उसकी उर्वरा सकती जो होती है जो इसकी capability है fertility है वो क्या हो रही जीरे जीरे time के साथ reduce हो रही है और इसी चीज़ को बोल रहे है हम क्या कि land pollution हो रहा है और soil pollution हो रहा है इन सब क्या लामा noise pollution की बात करें noise pollution आज कल के आया दिनो söyleye noise की विरे से क्या हो रहा लोगों का concentration कमचोर होता जा रहा है लोगों चिट्चड़ हमाने लग कोई बात बोलते थे आज कोई बात बोले तो आज के परसन उसमें ज़्यादा चिरचिरा पन होगा ज़्यादा चिरचिरा पन होने के वैसे ज़्यादा कुछ उल्टा सिधा रियक्ट करते हैं तो noise pollution भी एक common problem हो चुकी है आज modern day में और इससे हर कोई परसान है चाहिए वो urban area में रहने वाला चोटा बच्चा हो चाहिए बड़ा आदमी हो या भुजूर्ग हो सारे लोग इससे affected हैं तो release of unwanted sound जो है atmosphere में जा रहा है उसी को तो हम noise pollution बोलते हैं noise pollution को measure किया रता है decibel में basic unit होती है किसकी sound को measure करने की decibel जो है frequency measure करता है है जब भी हम बात करते है sound की intensity तो intensity measure करने के लिए हम unit use करते है हर्स hz पढ़ते हैं हर्स और आखरी जो हमारे पास second last pollution है वो है हमारे पास radioactive pollution जो radioactive material की वैसे होगा और thermal pollution होता है जब क्या करते हैं कोई भी हमारे पास undisalable change होता है जिसमें industrial waste water क्या करते हैं किसी water body में डाल देंगे industry से निकलने वाला waste water जो होगा काफी जदा उसमें heat होता है गरम होता है पानी और जब वो किसी आज-पास की water body में मिला दिया जता है तो water body मरने लगती हैं महां पे जितने भी aquatic life होते हैं वह ओओ मर जाते हैं जिसकी व्यक्ति यह thermal pollution होता है heat की वर से यह चीजे थी आजके topic में आज के topic में हमने यह cover किया pollution क्या होता है एन्वार्मेंट क्या होता है एन्वार्मेंटल पॉइशन क्या होता है बागी अगर किसी को किसी और टॉपिक में प्रॉब्लम हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं ओके ख्लास थांक्यू